ओनलाइन फ्राट के मद्दे नजर पराजिया में साइबायर अपरादों से जागरुकता के लिए कारिशाला लगाई गई जिसमें लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा गया और ओनलाइन ठगी से बचने के तरीके बताए गया इस दोनाद सरपंच विपिन शिवास्तों ने कहा कि इंटरनेट हमारे दैनिक जीवन का एक अभिन अंग बन गया है इसने हमारे आसपास में संवाद करने और मित्र बनाने नई सूचना साजा करने भुकतान करने और खरीदी करने के तरीकों को बदल दिया है इनी सब कारणों से साइबर अपरादों के मामले में दिन पर दिन बढ़त्री हो रही है जानकारी के अभाव में विशेश रूप से महिलाए ठगी का शिकार हो जाती है इसलिए महिलाओं को जागरुक करने के लिए कारशाला का आयूजन किया गया है इसके बाद चोकी प्रभाई रागवें अनुपाध्या ने साइबर क्राइम के तरीके और सतरक जागुता से बचाओं के बारे में बताया उन्होंने कहा कि यह अच्छी पहल है और इसका अनुसरन होना चाहिए आप देख रहे हैं दखल्यू